हेलो दोस्तों हमारे एक और इंट्रेस्टिंट टॉपिक वाले वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आपने अभी तक अपारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे दोस्तों आज का हम महंदरोगनी का जिप वीडियो है जो उनका जीन परिश्य एंके बारे में बात करेंगे है महंदर जोगनी का जनव 1649 को हर्दा मध्यपर्देश बारत में हुआ महंदर जोगनी बच्पन से पड़ाई में बहुत कमजोर थे उनका पड़ाय में मन बिल्कुल नहीं लगता था कक्सा आठ तक जैसे दैसे करके पास हो गए लेकिन कक्सा नोभी में फैल हो गए और उनके नए स्कुल का नियम था कि यदि कोई बच्चा फैल हो जाता है तो उसे स्कुल से निकाल दिया जाता है इसकुल में फैल के बाद उनको इसकुल से निकाल दिया गया इनके इसकुल का नाम एक्सिलेंस इसकुल नाम था इसके बाद इन्होंने डिसाइड कि वह अब आगे नहीं पढ़ेंगी लेकिन उनके गरवालों ने कहा कि तो में पढ़ना होगा और कक्सा नोवी में ही फिर से पढ़ना होगा इनको आगे की पढ़ाई नहीं करने थी लेकिन इनके गरवाले इनको जबरदस्ती पढ़ाई करने के लिए पोर्स किये और एक दूसरे सरकारी सकुल में इनको एडिमिसन दिलाया उस सकुल में भी बहुत अनुरोद के बाद इनको एडिमिसन मिलाता क्योंकि सकुल वालों का कहना था कि जब ये एक्सिलेंस में फैल हो गया तो यदि हम इसको एडिमिसन देते हैं तो इमारे सकुल का नाम खराब हो जाएगा जब इनका कक्सा 9 में एडिमिसन हो गया तो इन्होंने ठान लिया कि अब मैं पूरे मन से खड़ाए करूँगा इसके अलावा में कुछ नहीं करूँगा दो साल बाद इन्होंने उसी सकुल में कक्सा 10 भी में टॉप किया और पड़ाए में बहुत तेज हो गए थे इनको बजबबन से ही नाचने का बहुत सोब था और ये प्रोग्राम में बाद भी लिया करते थे बार वी कक्सा पास करने के बाद इनका सेलेक्शन SDI कलरक में हो गया लेकिन इन्होंने जोइन नहीं लिया और उस जोग को छोड़ दिया जिस इंस्टिटूट में ये तैयारी कर रहे थे उसी इंस्टिटूट में इनके गुरू एक मोटिवेशन प्रोग्राम करने वाले थे और बच्चों को सिकाने वाले थे लीडर्शिप कैसे बिल्ड की जाती है और सफल विक्ति कैसे बने इस प्रोग्राम को अटेंड करने के लिए महंदर बहुत उपसाहिट थे लेकिन प्रोग्राम सुरू होने से पहले ही उनके गुरू ने बोला कि महंदर तुम नीचे चले जाओ क्योंकि यहाँ जो भी बाते होंगी वो बहुत उंची लेवल की होने वाली है जो तुमारे बस की नहीं है वो नीचे गए और कूब रोए कि उनको ऐसा क्यों बोला गया इसके बाद वो गर गए और फिर कभी इंस्टिटूट में नहीं गए इंस्टिटूट छोड़ने के बाद वो गर पर उदास रहने लगे और ज़्यदा दिन बेर सोने लगे एक दिन वो गर चोड़कर बग गए और बाहर जाकर कॉल सेंटर में काम करने लगे वो दिन में गेरेज में काम करते थे और रात को कोल सेंटर में काम करते थे एक साल तक कूब रात दिन काम किया और उनकी हालत इतनी खराब हो गई कि एक दम दूबले हो गई और उनका सेथ खराब होने लगा इसके बाद वो सोचे कि इधर मरने से अच्छा है कि अब मैं घर चला जाओ इसके बाद वो गर लोट कर आगए गर आने के बाद उनके परिवार वाले पूचे कि अब क्या करना है तो उन्होंने बताया कि मैं अब पापा के साथ गेरेज में काम करूँगा अगड़ाइस साल काम करने के बाद एक दिन उनका अपने पिता से बस हो गया और वह सोप पर काम करना छोड़ कर चले गए इसके बाद उन्होंने एक साल तक पड़ाई और इनका सिंडिकेट बेंक में सेलेक्शन हो गया लेकिन इन्होंने इस जोब को नहीं किया और छोड़ दिया फिर इन्होंने कमपेटिव एकजाम की तयारी के लिए एक कोचिंग सेंटर खोला और उसमें बच्छों को फड़ाने लगे अपने विद्यार्ति उसे हमेशा कहते थे कि जो तुम्हें अच्छा लगता है वही करना जरूरी नहीं कि एक गवरन्मेंट जोब लो कुछ सालों के बाद इन्हों के तिन ब्रांच हो गए लेकिन इन्होंने वर्ष 2017 के अंद तक अपने कोचिंग को बंद कर दिया और फिर एक मोटिवेशन स्पिकर बनाने की राप पर चल दिये इन्होंने एक कैमरा और एक मैक लिया और अपने यूटुब चैनल की सुवात की जिन्हें आप अभी महिंदर डौग नी MD Motivation के नाम से जानते हैं आज इनके महंदर डोग ने MD Motivation YouTube चैनल पर 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स है तोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए दोस्तो फिलाल इस वीडियो में इतना है जैहिंद वंदे मातरण